StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल। Khalistan आंदोलन। Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। हवा में लहराती तलवारें, हाथों में बंदूकें और लाठी डंडे लेकर उत्पात मचाते उपद्रवी और बेबस पुलिस। <laughs> ये हाल यूपी या बिहार के नहीं है जनाब, ये हाल हैं गुरुओं दी भूमि पंजाब के। पंजाब में 80 के दशक का दौर शायद ही कोई भूल सकता है। पंजाब का वो खूनी इतिहास किसी बेदाग रंग की तरह पंजाब की मिट्टी में बस गया। 80 के दौर का वो एक शब्द एक बार फिर से अखबारों और न्यूज चैनल्स की सुर्खियां बनने लगा है। एक बार फिर उसकी मांग उठने लगी है। लेकिन क्या थी ये मांग और वो शब्द क्या था? दोस्तों, वो मांग थी राज करेगा खालसा, खालसा बागी या बादशाह, और वो शब्द था Khalistan, यानी एक अलग देश की मांग। 1984 में खालिस्तान मूवमेंट की आग ने पंजाब को बर्बाद किया, जिसे बुझाने में पंजाब के कई दशक हो गए। इसके बाद भी ये आग रह रहकर अपना सिर उठाती रहती है, कभी भारत में तो कभी भारत से बाहर। आज की इस वीडियो में हम इस गंभीर विषय का विश्लेषण करेंगे और जानेंगे कि Khalistan movement कैसे अस्तित्व में आया, इस मूवमेंट के तार कहां-कहां तक फैले हैं, कौन-कौन से संगठन इस मूवमेंट से जुड़े हैं और सबसे जरूरी सवाल, भारत इस आंदोलन को रोकने के लिए क्या कदम उठा सकता है। तो चलिए जानते हैं Khalistan movement की शुरू से अंत तक की पूरी कहानी। How did the Khalistan movement come into existence? दोस्तों, Khalistan आंदोलन को समझने से पहले आप ये समझिए कि Khalistan शब्द का अर्थ क्या है। Khalistan का अर्थ है the land of Khalsa, यानी खालसा के लिए एक अलग राष्ट्र या सिखों के लिए अलग राष्ट्र। खालसा की स्थापना सिखों के दसवें गुरु गुरु गोबिंद सिंह ने साल 1699 में की थी। खालसा का अर्थ होता है प्योर, यानी शुद्ध। लेकिन समय के साथ इस विचार के उद्देश्य बदल गए और इसका राजनीतिकरण हो गया। इसे समझने के लिए आज हम इतिहास के कुछ पन्नों को पलटेंगे और इसके लिए आपको हमारे साथ 100 वर्ष पीछे जाना होगा। ये बात है साल 1920 की, जब पूरे देश में गांधी जी के असहयोग आंदोलन के जरिए अंग्रेजों के विरोध की एक लहर दौड़ रही थी। इसी समय पंजाब में गुरुद्वारा रिफॉर्म मूवमेंट की शुरुआत हुई। दरअसल अंग्रेजों ने अमृतसर के स्वर्ण मंदिर, अकाल तख्त, बाबा अताई और तरन तारन साहिब सहित कई गुरुद्वारों पर नियंत्रण कर लिया था। अंग्रेज गुरुद्वारों का इस्तेमाल राजनीतिक उद्देश्यों के लिए कर रहे थे, क्योंकि सिख आबादी के बीच गुरुद्वारों का खास महत्व था।
बाकी बचे 260 गुरुद्वारों को महंतों के हाथों में रहने दिया गया। बता दें कि 1920 से पहले सिख गुरुद्वारों का संचालन उदासी सिख महंतों द्वारा किया जाता था, जो गुरुद्वारे के प्रसाद और अन्य प्रकार की आय को अपनी व्यक्तिगत आय मानते थे। सिखों के बीच बढ़ते नेशनलिज्म को काउंटर करने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट इन महंतों को सपोर्ट कर रही थी। अंग्रेज और इन महंतों की आपसी साठगांठ का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि स्वर्ण मंदिर के पुजारी ने गदराइट्स के अगेंस्ट एक हुक्मनामा जारी कर दिया था, जिसमें उन्हें रेनेगेड कहा गया और साथ ही जलियांवाला बाग हत्याकांड के आरोपी जनरल डायर को सरोपा यानी रोब ऑफ ऑनर भेंट किया गया था। गुरुद्वारा रिफॉर्म मूवमेंट का उद्देश्य गुरुद्वारों की संपत्ति को ऐसे ही करप्ट सिख महंतों से मुक्त कराना था। इस आंदोलन में सिखों को एकजुट करने के लिए अकाली दल का फॉर्मेशन किया गया। इसके साथ ही इस आंदोलन ने पंजाब में स्वतंत्रता आंदोलन को प्रोत्साहन देते हुए अकाली दल और कांग्रेस को एक दूसरे के बहुत करीब ला दिया। ये आंदोलन लगभग पांच सालों तक चला। 1925 आते आते अंग्रेजों ने संघर्ष कर रहे सिखों की ज्यादातर मांगें मान ली थी, जिसके बाद यह आंदोलन खत्म हो गया। हालांकि इस आंदोलन से जुड़ी एक महत्वपूर्ण बात यह है कि जब यह संघर्ष चल रहा था तब सिख तीन हिस्सों में बंट चुके थे। इसमें पहले वो थे जो सिर्फ गुरुद्वारों को उदासी सिख महंतों से मुक्त कराना चाहते थे। दूसरे लोग वो थे जो इस आंदोलन के समाप्त होने के बाद भी भारत की आजादी के लिए लड़ते रहे, और तीसरे लोग वो थे जिन्होंने इसे सिख सांप्रदायिकता का राजनीतिक मंच बना दिया। ऐसा करने वाले लोगों ने ही सिखों को हिंदुओं और मुसलमानों से अलग दिखाने का प्रयास शुरू किया। हिंदुओं के लिए सिखों के मन में अलगाव की भावना के पीछे दो बड़ी वजह थी। पहली ये कि समाज में हिंदू समुदाय ज्यादा प्रभावशाली था और दूसरी वजह थी सरकारी नौकरियों और राजनीति में सिखों की कमजोर स्थिति। इन्हीं सब स्थितियों की वजह से सिख संप्रदाय में मनभेद शुरू हुआ और यहीं से अलग सिख देश की मांग ने जन्म लिया, जिसके लिए सिखिस्तान शब्द इस्तेमाल हुआ। इसी बीच साल उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पहली बार पूर्ण स्वराज की मांग रखी और अंग्रेजों से भारत को आजाद कराने का संकल्प लिया। लेकिन इस दौरान तीन तरह के ग्रुप ने इस प्रस्ताव का विरोध किया। पहला ग्रुप मोहम्मद अली जिन्ना का था, जिनका मानना था कि मुसलमानों के लिए एक अलग देश होना चाहिए। दूसरा ग्रुप भारत के संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का था, जो दलितों के अधिकारों के लिए संघर्ष कर रहे थे। और तीसरा ग्रुप था मास्टर ताराचंद का, जो ये कह रहे थे कि अगर भारत में मुसलमानों के लिए अलग से सीटें आरक्षित की जाती हैं तो इस आधार पर सिख अल्पसंख्यकों के लिए भी सीटें आरक्षित होनी चाहिए।
दोस्तों, मास्टर ताराचंद उसी शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के संस्थापक सदस्य थे जिसका गठन गुरुद्वारों को मुक्त कराने के लिए किया गया था। मास्टर ताराचंद को डर था कि कांग्रेस के नेतृत्व में आजाद भारत की राजनीतिक हिस्सेदारी में सिखों की भूमिका बहुत सीमित रह जाएगी, क्योंकि सिखों की आबादी उस समय भी हिंदू और मुसलमानों के मुकाबले काफी कम थी। इन्हीं वजहों से बाद में सिखों के लिए अलग देश की मांग उठी और कहा जाता है कि Khalistan का विचार यहीं से अस्तित्व में आया। हालांकि तब Khalistan की जगह सिखिस्तान शब्द ही इस्तेमाल होता था। समय के साथ भारत को अंग्रेजों से स्वतंत्रता मिली और पंजाब दो हिस्सों में बंट गया। पश्चिमी पंजाब पाकिस्तान का हिस्सा बना और पूर्वी पंजाब भारत के हिस्से में आया। इस बंटवारे ने Khalistan आंदोलन के समर्थकों की अलग राज्य की उम्मीदों को धूमिल कर दिया। लेकिन आजादी के कुछ साल बाद हुई एक घटना ने अकाली दल को एक और मौका दे दिया। साल उन्नीस सौ तिरपन में भारत सरकार ने भाषा के आधार पर आंध्र प्रदेश राज्य का गठन किया। इसी से प्रेरित होकर अकाली दल ने धर्म के आधार को छोड़ते हुए पंजाबी भाषा बोलने वालों के लिए अलग राज्य की मांग की। संत फतेह सिंह ने पंजाब सूबा नाम से एक आंदोलन की शुरुआत की। इसका मकसद था पंजाबी भाषा बोलने वाले लोगों का एक अलग राज्य बनाना। लेकिन स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन ने इस मांग को मानने से इनकार कर दिया। मांग को इसलिए नहीं माना गया क्योंकि तब सरकार को यह लग रहा था कि भाषा के आधार पर राज्य की मांग की आड़ में ये लोग अलग सिख राज्य का सपना देख रहे हैं और भारत का संविधान धर्म के आधार पर इसकी इजाजत नहीं देता। उन्नीस साल तक पूरे पंजाब में अलग सिख सूबे के लिए आंदोलन और प्रदर्शन होते रहे। इस दौरान हिंसा की घटनाएं बढ़ने लगीं। आखिरकार उन्नीस सौ छियासठ में इंदिरा गांधी सरकार ने पंजाब को तीन हिस्सों में बांटने का फैसला किया। सिखों की बहुलता वाला पंजाब, हिंदी भाषा बोलने वालों के लिए हरियाणा और तीसरा हिस्सा चंडीगढ़ था, जिसे दोनों नए प्रदेशों की राजधानी बना दिया गया। इसके अलावा पंजाब के कुछ हिली एरियाज को हिमाचल प्रदेश में मिला दिया गया। सरकार के इस बड़े फैसले के बावजूद कई लोग खुश नहीं थे। कुछ लोग पंजाब को दिए गए इलाकों से नाखुश थे तो कुछ लोग साझा राजधानी के विचारों से खफा थे। पंजाब के इस बंटवारे के बाद ही Khalistan की राजनीति में एक नया मोड़ आया। ये वो दौर था जब Khalistan शब्द का ज्यादा इस्तेमाल होना शुरू हुआ। पंजाब के बंटवारे के बाद अकाली दल ने कई मांगें सरकार के सामने रख दी। उस समय भी देश में इंदिरा गांधी की सरकार थी। प्रकाश सिंह बादल के नेतृत्व में पार्टी ने कांग्रेस को उन्नीस सौ सड़सठ और उन्नीस सौ उनहत्तर के विधानसभा चुनावों में कड़ी टक्कर दी। हालांकि उन्नीस सौ बहत्तर का चुनाव अकालियों के बढ़ते राजनीतिक ग्राफ के लिए काफी खराब साबित हुआ। कांग्रेस सत्ता में आई। इसने शिरोमणि अकाली दल को सोचने पर मजबूर किया।
साल 1973 में शिरोमणि अकाली दल ने 12 लोगों की एक कमेटी बनाई, जिन्होंने आनंदपुर साहिब रेजोल्यूशन पास किया। इस रेजोल्यूशन की तीन बड़ी मांगें थी। पहली मांग ये थी कि पंजाब की नदियों सतलज और ब्यास के पानी का बंटवारा फिर से हो। दूसरी मांग थी कि चंडीगढ़ को पूरी तरह से पंजाब को सौंप दिया जाए और तीसरी मांग थी कि हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और राजस्थान के उन जिलों को जहां सिखों की आबादी अधिक है, उन्हें पंजाब में शामिल किया जाए। आनंदपुर साहिब प्रस्ताव में सिखों ने ज्यादा स्वायत्त पंजाब के लिए अलग संविधान बनाने की मांग भी रखी। 1980 तक आनंदपुर साहिब प्रस्ताव के पक्ष में सिखों के बीच समर्थन बढ़ता गया, लेकिन इस बीच अकाली दल राजनीतिक तौर पर कमजोर हो गई और Khalistan आंदोलन को राजनीतिक सफलता नहीं दिला पाई, जिसकी वजह से पंजाब में अलगाववादी विचारधारा मजबूत होनी शुरू हो गई और सिखों के लिए Khalistan नाम का अलग देश बनाने की मांग ने जोर पकड़ लिया। ये वही दौर था जब पंजाब में अलगाववाद अपने चरम पर था और जरनैल सिंह भिंडरावाले इसका पोस्टर बॉय बन गया। यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि शुरुआती दिनों में इंदिरा गांधी और पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष ज्ञानी जैल सिंह दोनों ने भिंडरावाले का समर्थन किया था, क्योंकि भिंडरावाले के जरिए इंदिरा गांधी पंजाब में अकाली दल को और कमजोर करना चाहती थी। लेकिन इंदिरा गांधी का यह दाव उनकी सबसे बड़ी गलती साबित हुआ। साल 1980 से उन्नीस सौ चौरासी के बीच पंजाब में सैकड़ों निर्दोष लोगों की दिन दहाड़े हत्याएं हुई और हिंदुओं और सिखों के बीच टकराव पैदा करने की कोशिश की गई। भिंडरावाले ने शुरुआत में निरंकारियों और Khalistan का विरोध करने वालों को अपना निशाना बनाया और इसके बाद पत्रकार, नेता, पुलिस और हिंदू समुदाय के लोग भी उसके निशाने पर आ गए। जुलाई 1982 तक भिंडरावाले इतना मजबूत हो गया था कि उसने अमृतसर के स्वर्ण मंदिर में अपनी जड़ें मजबूत कर ली थी और जून उन्नीस सौ चौरासी तक हालात इतने बिगड़ चुके थे कि स्वर्ण मंदिर को खालिस्तानी अलगाववादियों से मुक्त कराने के लिए इंदिरा गांधी ने 5 जून उन्नीस सौ चौरासी को ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया। इस ऑपरेशन में तिरासी जवान शहीद हुए थे और चार सौ तिरानवे खालिस्तानी आतंकवादी मारे गए थे, जिनमें जरनैल सिंह भिंडरावाले भी था। इसका नतीजा यह हुआ कि इंदिरा गांधी की उनके ही बॉडीगार्ड्स द्वारा हत्या कर दी गई। उसके बाद देश भर में सिखों के खिलाफ भड़के दंगों ने पंजाब के हालात को बेहद संवेदनशील बना दिया था। पूरा राज्य Khalistan समर्थक चरमपंथ की आग में जल रहा था, जिसे रोकने के लिए सरकार ने ऑपरेशन ब्लैक थंडर जैसी कई बड़े और छोटे ऑपरेशंस लॉन्च किए। इस एक दशक में जनता भी इस अशांति से तंग आ चुकी थी। पुलिस और सरकार की कार्रवाई ने धीरे-धीरे पंजाब में Khalistan आंदोलन की आग को काफी हद तक बुझा दिया था, लेकिन इसकी चिंगारी अभी भी कहीं ना कहीं Khalistan समर्थकों के सीने में जल रही थी, जिसे समय-समय पर बाहरी शक्तियों द्वारा हवा दी जाती रही है। दरअसल दोस्तों, Khalistan आंदोलन न सिर्फ भारत से जुड़ा है, बल्कि इसके तार दूर-दूर तक फैले हुए हैं। आइए जानते हैं कि भारत के बाहर खालिस्तानियों का साम्राज्य कितना बड़ा है। How far are the strings of the Khalistan movement spread?
दोस्तों, आप सभी को यह लग सकता है कि Khalistan सिर्फ भारत में एक्टिव है, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि Khalistan समर्थक न सिर्फ भारत में बल्कि विदेशों में भी एक्टिव हैं। ये पाकिस्तान, कनाडा, ब्रिटेन जैसे देशों में अपने ठिकाने बनाए हुए हैं। विदेशों में Khalistan आंदोलन की शुरुआत की बात की जाए तो इसके पीछे सबसे बड़ा हाथ जगजीत सिंह चौहान का माना जाता है। 1960 में जगजीत सिंह चौहान पंजाब की राजनीति में काफी चर्चित नाम था। पंजाब विधानसभा का डेप्यूटी स्पीकर रहा यह शख्स कट्टर Khalistan समर्थक था। उन्नीस सौ उनहत्तर में जगजीत विधानसभा चुनाव हारा और भारत छोड़कर ब्रिटेन चला गया। वहां उसने Khalistan आंदोलन की शुरुआत की। इसके बाद साल 1971 में जगजीत सिंह चौहान ने अमेरिका के एक अखबार में Khalistan देश की स्थापना के लिए एड प्रकाशित करवाया और फंड जुटाने की कोशिश की। इसके बाद उसने लंदन में Khalistan नेशनल काउंसिल की स्थापना की। उसने प्रस्तावित देश का डाक टिकट तक जारी कर दिया। तो इस तरह देश के बाहर खालिस्तानियों ने अपने पैर पसारने शुरू कर दिए। हालांकि ब्रिटेन में जगजीत की मुहिम को कोई खास समर्थन नहीं मिला, लेकिन इसी बीच 1971 का युद्ध हुआ। इस युद्ध में पाकिस्तान को भारत से करारी हार मिली और दुनिया के नक्शे पर बांग्लादेश नाम का नया देश बनकर उभरा। युद्ध में हारे पाकिस्तान ने बदले की आग में ब्लीड इंडिया पॉलिसी के तहत Khalistan आंदोलन को हवा देने की कोशिश की। जगजीत सिंह को पाकिस्तान आने का निमंत्रण मिला, जहां उसने फिर Khalistan की बात की, जिसे पाकिस्तान की प्रेस ने खूब जोर शोर से उछाला। जगजीत के अनुसार जुल्फिकार अली भुट्टो ने उसे प्रस्ताव दिया था कि ननकाना साहिब Khalistan की राजधानी बनेगा। अगले कुछ सालों में जगजीत की मुहिम को यूरोप और अमेरिका के एक सिख धड़े द्वारा समर्थन मिलने लगा और जगजीत की हैसियत बढ़ती गई। हालांकि इतनी कोशिशों के बावजूद भी वो अपने मकसद में कभी कामयाब नहीं हो पाया। दोस्तों, Khalistan का समर्थन करने वाले सरगना न सिर्फ भारत में हैं बल्कि भारत से बाहर बैठे हुए हैं और वहीं से बैठकर भारत में खालिस्तानी आंदोलन को समय-समय पर भड़काते रहते हैं, भारत विरोधी गतिविधियों को अंजाम देते हैं। मसलन Khalistan कमांडो फोर्स का मुखिया परमजीत सिंह पंजवार उन्नीस सौ चौरानवे से लाहौर में बैठा है। बब्बर खालसा इंटरनेशनल का प्रमुख वाधवा सिंह बब्बर भी लाहौर से ही काम करता है। जरनैल सिंह भिंडरावाले का भतीजा लखबीर सिंह रोडे लाहौर में बैठकर कथित तौर पर यूरोप और कनाडा में खालिस्तानी ताकतों को एकजुट करता है। सिख फॉर जस्टिस का संस्थापक गुरु पतवंत सिंह पन्नू अमेरिका में है। Khalistan आंदोलन को पाकिस्तान का पूरा सपोर्ट है। इस बात के सबूत सीनियर जर्नलिस्ट टेरी मिलोस्की की Khalistan a project of Pakistan नाम की रिपोर्ट देती है। इस रिपोर्ट में टेरी ने Khalistan आंदोलन की तहकीकात की है। यह रिपोर्ट बताती है कि Khalistan आंदोलन का बीज पाकिस्तान ने ही बोया था और वही आज तक इसे खाद पानी दे रहा है। ये अलगाववादी उसी के रहमोकरम पर जिंदा हैं। इसके साथ ही पिछले दिनों पाकिस्तान के senior defence expert Zaid Hamid का एक वीडियो वायरल हुआ था। इसमें वो कह रहे थे कि हमने भारत के खिलाफ Khalistan को खड़ा किया था।
पाकिस्तान अनटोल्ड नाम के एक ट्विटर हैंडल ने यह वीडियो शेयर किया था। रिंदा बब्बर खालसा इंटरनेशनल का इंडिया हेड है। वो लाहौर से बैठकर ही पंजाब समेत कई जगहों पर आतंकी गतिविधियों को चला रहा है। वहीं 2019 में भारत ने 23 पन्नों का एक डॉसियर जारी कर दावा किया था कि रेफरेंडम 2020 की गतिविधियां पाकिस्तान से चलाई जा रही हैं। बता दें कि रेफरेंडम 2020 सिख्स फॉर जस्टिस नाम की संस्था द्वारा चलाया गया एक अभियान था, जिसे 2018 में इस संस्था के प्रमुख गुरपतवंत सिंह पन्नू द्वारा शुरू किया गया था। अभियान के तहत जनमत संग्रह के लिए लाहौर में एक स्थायी दफ्तर बनाया गया था और ननकाना साहिब के आसपास जरनैल सिंह भिंडरावाले की तस्वीरों के साथ इस अभियान के बैनर लगाए गए थे। यही नहीं, ये संस्था ग्रेटर Khalistan की मांग भी करती रही है, जिसमें पाकिस्तान के पंजाब का इलाका भी शामिल होता है। कथित तौर पर किए जा रहे जनमत संग्रह में गैर सिखों को भी वोटिंग के लिए रजिस्टर होने की सुविधा दी गई थी। भारत ने इस बात के भी सबूत दिए थे कि Khalistan समर्थक नेता गोपाल सिंह चावला जमात उद दावा के मुखिया हाफिज सईद के साथ नजर आ रहा है। दोस्तों, Khalistan समर्थकों में न सिर्फ पाकिस्तान है बल्कि दुनिया के कई देश हैं। पिछले कुछ सालों में ऑस्ट्रेलिया के अलग-अलग इलाकों में कई हिंदू मंदिरों को निशाना बनाया जा रहा है। मंदिरों में खुलेआम तोड़फोड़ की जा रही है। मंदिरों की दीवारों पर Khalistan के समर्थन में नारे लिखे जा रहे हैं। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन में 19 मार्च 2023 को रेफरेंडम 2020 यानी सिखों का अलग देश बनाने के लिए वोटिंग आयोजित की गई थी। इससे पहले 29 जनवरी को मेलबर्न में वोटिंग करवाई गई थी, जिसमें यह दावा किया गया था कि इसमें 10,000 सिख शामिल हुए थे। इसके अलावा पिछले साल अमेरिका में बेस्ड आतंकी संगठन सिख फॉर जस्टिस ने दुनिया के कई देशों में Khalistan के समर्थन में जनमत संग्रह कराया था। इंडिपेंडेंट की रिपोर्ट के मुताबिक 18 सितंबर 2022 को कनाडा में हुए कथित जनमत संग्रह में करीब 10 से 12 हजार लोगों ने हिस्सा लिया था। भारत ने इस जनमत संग्रह का विरोध किया था, लेकिन कनाडा ने इसे विचार रखने की आजादी बताकर बैन लगाने से मना कर दिया था। पिछले महीने ही खुफिया रिपोर्ट में इस बात के संकेत दिए गए थे कि पाकिस्तान और आईएसआई पंजाब और देश के अन्य हिस्सों में दहशत फैलाने के लिए पंजाब के गैंगस्टर और खालिस्तानियों को फंडिंग कर रहे हैं और उन्हें हथियार सप्लाई कर रहे हैं। पंजाब सरकार ने भी ये दावा किया था कि खालिस्तानियों को पाकिस्तान समेत कई देशों से फंडिंग हो रही है। वहीं तीन साल पहले एनआईए ने अपनी रिपोर्ट में बताया था कि खालिस्तानी संगठन जैसे एसएफजे, Khalistan जिंदाबाद force, Babbar Khalsa, Khalistan tiger force Bharat में मौजूद कुछ एनजीओज को फंडिंग कर आतंक फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। ज्यादातर funding Britain, Canada, America, Australia, France और जर्मनी से की गई थी।
ऐसे में सोचने वाली बात यह है कि भारत सरकार इस आंदोलन को खत्म करने के लिए क्या कदम उठा सकती है। आइए जानते हैं। How to counter Khalistan movement. दोस्तों, ये तो हम सभी जानते हैं कि पंजाब हमारे देश का एक अभिन्न अंग है। बॉर्डर एरिया होने की वजह से पंजाब भारत के लिए और महत्वपूर्ण हो जाता है। जरूरत इस बात की है कि भारत और विदेशों में सिखों को कट्टरपंथ से मुक्त किया जाए। हालांकि इसके लिए सभी संबंधित दलों को राष्ट्रीय हित को ध्यान में रखते हुए राजनीति को अलग रखना होगा। Khalistan जैसे बड़े मुद्दे पर भारत सरकार और पंजाब सरकार को एक साथ आना होगा और मिलकर इस समस्या का समाधान निकालना होगा। किसी भी तरह के एक्शन को राजनीतिक आम सहमति पर आधारित होना चाहिए। यदि इस तरह के प्रयास को हम राजनीति की वजह से कमजोर करते हैं तो हम केवल पंजाब में एक नया अलगाववादी फ्रैंकेनस्टीन पैदा कर रहे होंगे। केंद्र सरकार को सभी दलों को यह समझाकर इस आम सहमति को सुगम बनाना चाहिए कि यदि खालिस्तानी समूह फिर से जीवित हो जाते हैं तो उनकी अपनी राजनीतिक प्रासंगिकता कम हो जाएगी। इसके साथ ही केंद्र सरकार और राज्य सरकार को एक दूसरे पर ब्लेम गेम को छोड़कर पंजाब में लॉ एंड ऑर्डर लागू करना चाहिए। हालांकि उन्हें किसी भी कार्रवाई को करने से पहले इस बात का ध्यान रखना होगा कि खालिस्तानियों के खिलाफ कार्रवाई को सिख जनता सिख धर्म पर कार्रवाई के रूप में ना देखे। इतिहास में ऐसा पहले हो चुका है। तत्कालीन पीएम इंदिरा गांधी ने जब स्वर्ण मंदिर में छिपे बैठे भिंडरावाले पर हमला करने के लिए सेना भेजी तो अधिकांश सिखों ने इसे सिख धर्म पर हमले के रूप में लिया था और उसके बाद जो हुआ वो आप सभी जानते हैं। इस मामले में सही रणनीति जूलियो रिबेरो और बाद में केपीएस गिल ने बनाई। वो जानते थे कि खालिस्तानी उग्रवाद का मुकाबला स्थानीय पुलिस की तरफ से किया जाना है। स्थानीय पुलिस न केवल चरमपंथियों और उनके संचालन के तौर तरीकों को जानती थी, बल्कि ये भी जानती थी कि इस संकट से कैसे निपटा जाए। इसके अलावा विदेशों में खालिस्तानी सक्रियता को रोकने के लिए एक अलग दृष्टिकोण की आवश्यकता है। वैसे तो भारत की विदेशी कूटनीति सुरक्षा संबंधी चिंताओं से निपटने के लिए काफी अच्छी है, लेकिन इस मुद्दे से निपटने के लिए भारत सरकार को उन देशों से बातचीत करनी चाहिए जहां Khalistan मूवमेंट एक्टिव है। भारत सरकार को उन देशों में इस मूवमेंट को रोकने के लिए कड़े कदम उठाने की आवश्यकता है। इसके साथ ही विदेशों में खालिस्तानी तत्वों से निपटने के लिए एक सरल उपाय यह भी हो सकता है कि भारत में सिखों की वास्तविक स्थिति क्या है, इस बारे में विदेशी मीडिया, जनता और सांसदों के साथ अधिक समझदारी से बातचीत की जाए और हर तरह के नकारात्मक प्रोपेगेंडा को काउंटर किया जाए। इसके अलावा भारत को न केवल खालिस्तानी एक्टिविस्ट से जुड़ा सही डेटा और जानकारी प्रदान करनी चाहिए ताकि भारत में मौजूद सिखों को असलियत का पता चल सके और वो सही गलत का फर्क कर सके।
कंक्लूजन। तो दोस्तों, ये थी Khalistan आंदोलन की पूरी दास्तान। हमने देखा कि कैसे एक शब्द एक देश की अखंडता को तोड़ने में लगा हुआ है, कैसे भारत को तोड़ने के लिए विदेशी ताकतें उनकी मदद कर रही हैं। अब एक बार फिर से वारिस पंजाब दे संगठन का प्रमुख अमृतपाल सिंह इसे हवा दे रहा है। खालिस्तानी हिंसा और विदेश में आक्रोश का एकमात्र जवाब एक प्रचार अभियान शुरू करना है, जिससे सही तस्वीर सामने आ सके। सच्चाई की रोशनी ही है जो भारत में सिख उत्पीड़न के खालिस्तानियों के फर्जी नैरेटिव को खत्म कर देगी। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।